असलाम लेकूम लेडीज और जेंटलमेन वेलकम टू अनदर टुटोरियल ओफ कैनवा ट्रेनिंग कोर्स आज के इस टुटोरियल में मैं आप लोगों को ड्रिप टैक्स इफेक्ट बनाने का तरीका बताऊंगा दोस्तो याद है ना इसी कौर्स में फोटो अर्डिटिंग के म الرहले में हमने फोटो पर ड्रिप इफेक्ट बनाया था तो उसी तरह आज हम टैक्स पर ड्रिप इफेक्ट बनाने का तरीका जानेंगे दोस्तो एक कैनवस पहले ही मैं ओपन कर चुका हूँ तो मैं text के इस module में आकर इस heading को add कर लेता हूँ और यहाँ पर drip लिख लेता हूँ और इसे बड़ा करके इसकी position को middle and center कर लेता हूँ तो दोस्तो सबसे पहले तो मैं आप लोगों को canva में ही मुझूद drip text की font दिखाता हूँ इसके लिए text को select करें और यहाँ पर font पर click करके आपने इस text box में drip लिख कर सर्च करना है तो यह font आपके सामने आजाएगी इसको just apply कर दें and that's it आप देख सकते हैं के drip text में एक बहुत ही अच्छा effect बन चुका है आप इसे किसी भी design में बड़ी ही असानी से use कर सकते हैं तो चलिए बढ़ते हैं next और मैं आप लोगों को customized text effect बनाने का तरीका बताता हूँ तो इसके लिए आपने elements पर click करना है और यहाँ search box में drip लिक कर search कर देना है जिस पर यह items आपके सामने आ जाएंगे let's suppose मैं यह वाला use कर लेता हूँ जैसा कि आप देख सकते हैं कि यह दो color में एक gradient element है यहाँ पर क्या करना है कि आपने इसके color को canvas के color में change कर देना है जैसा कि canvas black है तो मैं इन दोनों colors को black कर देता हूँ इसके बाद आपने इस element को इसकी मतलूबा जगा पर जाकर set कर देना है और फिर इसको copy paste करके या duplicate करके तमाम text के उपर कुछ ऐसे लगा देना है और इसके बाद क्या करना है कि आपने उस canvas को download कर लेना है जैसा कि यह page number 2 है मैं इसे download कर लेता हूँ इसके बाद remove bg की website को open करना है और इसके background को remove करके वहाँ से download करें और फिर दुबारा इसको अपने canvas पर ले आएं तो मैं background remove हुई image को drag and drop करते हूँ अपने canvas पर ले आता हूँ मैं इसको यहाँ पर रख लेता हूँ और फिर क्या करना है कि आप लोगों ने drip elements को यहाँ से remove कर देना है और इसके बाद जिस color में आप text को shade देना चाहते हैं उस color को select कर लें मैं यहाँ पर red select करता हूँ और फिर आप लोगों ने background remove हुई text image को इस text के उपर ले आना है और बिलकुल इसके बराबर resize कर लेना है और फिर इसके बिलकुल उपर set कर देना है जिससे आपका drip tax effect कुछ ऐसे नजर आएगा इसके इलावा आप इसकी और भी बहुत सी styling कर सकते हैं जैसा कि मैं edit image पर click करके यहाँ से shadow में मुझूद glow पर click करता हूँ और फिर दुबारा इस पर click कर देता हूँ जहां से मैं इसके shadow का color change कर पाऊंगा तो मैं ये color select कर लेता हूँ इसके बाद blur 0, transparency 100 और size 15 तक ले जाता हूँ अपलाई करने के बाद आप जरा tax पर गोर से देखें कि ये एक निराले अंदाज में drip tax effect त्यार हो गया है इसके बाद tax की दोनों layers को select करके group कर लें जिससे आप इसे resize भी कर पाएंगे और किसी दूसरे design element में भी use कर पाएंगे तो दोस्तो कैसी लगी ये वीडियो राय का इजहार आप लोगों ने comment करके करना है इसके साथ साथ वीडियो को लाइक और शेयर भी करना है और चैनल को सबस्क्राइब भी इसके साथ ही मैं अजाज़त चाहता हूँ मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए अल्हाफीज